एक बच्ची लंच टाइम पर रोते हुए आई और बोली, टिया ने मुझे बुद्धू कहा। और वो इतने पैनिक में थी तो मुझे उसको पहले काम करना था और अपने आप को भी अंदर ही अंदर वर्ड रिफ्रेश करने थे कि कुछ भी नेगेटिव ना जाए। तो मैंने उसको बोला, क्या तुम मुझे पहले पूरा बताओगी क्या हुआ? तो उसने रोते रोते बताना शुरू किया, लेकिन बात ख़त्म करते करते वो थोड़ा थोड़ा उसका सुबकना कम होता गया। तो उसके बाद मैंने सिर्फ़ उसको ये दिखाने के लिए कि जो बच्चे बोलते हैं कई बार उसका मतलब वो नहीं होता। तो मैंने उसको बोला कि तुम क्या सच में अपने आप को बुद्धू समझती हो? उसने कहा, नहीं टीचर, पता नहीं पर उसने ऐसा क्यों कहा? तो मैंने कहा, कई बार बच्चे गुस्से में होते हैं या उन्होंने वो वर्ड कहीं सुना होता है तो उन, उसको यूज़ कर लेते हैं और कई बार वो खुद सैड होते हैं और एक हग चाहिए होता है उन्हें तो तुम उन्हें एक फ्रेंडली हग दे सकती हो। पर ये बिल्कुल सही है कि तुम्हें अपनी बात के लिए स्टैंड लेना है। तुम फर्म वर्ड यूज़ करके ये कह सकती हो कि तुम मेरे साथ नहीं खेल सकती क्योंकि तुम मीन थी। और अपने लिए स्टैंड लेना बहुत ज़रूरी है। और मुझे ऐसा लगा कि उस समय मुझे इसको ये भी बताना है कि हमें हमेशा दूसरों को हैप्पी करने के लिए चीज़ें नहीं करनी। हम दूसरों को नहीं बदल सकते। इसीलिए खुद हम उन सिचुएशन से लड़ने के लिए तैयार रहें। हमेशा उस सिचुएशन आने पर काम हों और फिर उसका इलाज सोचें।